हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है आपके अपने channel non tech tech with S N Y में। मैं Premwati Yadav. आज हम homeopathy medicine LACHESIS के बारे में बात करने वाले हैं। इसका कॉमन नेम है सुरुकुकु स्नेक पॉइजन। ये स्नेक से बनी हुई मेडिसिन है। इसको डॉक्टर कॉन्स्टेंटाइन हेरिंग ने प्रूव किया। ये बहुत अच्छी मेडिसिन है। ये ओफीडिया फैमिली की मेडिसिन है। इसके स्फीयर एक्शन की बात करें तो ये बॉडी के हर एक ऑर्गन में और हर पार्ट में एक्ट करती है और इसका बहुत अच्छा एक्शन हमें नर्वस सिस्टम में, माइंड में, कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम में, स्किन में, mucous membrane, respiratory organs, heart, kidney, female genital organ में देखने को मिलता है। मतलब पूरी बॉडी में बहुत अच्छा एक्ट कर रही है। Long and deep acting medicine है। पॉलीक्रिस्ट रेमेडी है ये, ठीक है। इसके कॉन्स्टिट्यूशन की बात करते हैं हम तो इसका पर्सन देखने में कैसा होगा? बहुत ज़्यादा पतला होगा, इमेसिएटेड पर्सन देखने को मिलेगा हमें। और उन पर्सन में सूट करेगी या तो उनका क्लाइमेक्ट्रिक पीरियड चल रहा हो या तो क्लाइमेक्ट्रिक एज कंप्लीट हो गई हो, मतलब आफ्टर क्लाइमेक्ट्रिक एज, ठीक है। क्लाइमेक्ट्रिक एज हम बोलते हैं किसको है? मीनोपॉजल एज, मतलब forty nine to fifty two age को हम यूजुअली क्लाइमेक्ट्रिक एज में लेते हैं। इस एज में क्या देखने को मिलता है कि वुमेन है तो उसमें मेंसेस आने बंद हो जाते हैं, ठीक है। और उस पर्सन में भी ये मेडिसिन बहुत अच्छी सूट करती है जो मेंटली एंड फिजिकली जो है ना चेंज हो गया हो किसी बीमारी की वजह से, या कोई ऐसा दुख पड़ा हो कि उसको मेंटली एंड फिजिकली दोनों नेचर उसका चेंज देखने को मिले। लो स्पिरिटेड पर्सन होगा, ब्लू एंड पर्पल लुक होगा, इसके स्किन जो होगा ना ब्लूइश एंड पर्पल्स देखने में मिलेगी हमें। मिलनकोलिक टाइप का पर्सन होगा, सैड होगा, हॉट पेशेंट होगा। कोई भी कंप्लेंट्स जो है ना हॉट की वजह से एग्रावेट देखने को मिलेंगी, समर से, सन से, हीट से, इसमें हमें एग्रावेशन देखने को मिलेगा। सोरा मियाज की बहुत अच्छी मेडिसिन है ये। हीमोरेजिक डायथेसिस है। हीमोरेजिक डायथेसिस है मतलब मीन्स क्या हुआ, हल्की सी भी चोट लगेगी तो हमें बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग देखने को मिलेगी, ठीक है। अब हम इसके गाइडिंग सिम्टम्स की बात करते हैं तो हम इसके गाइडिंग सिम्टम्स को इसके नाम से याद करने की कोशिश करेंगे, ये LACHESIS, ठीक है। तो यहाँ पे एल फॉर क्या है, लेफ्ट साइडेड मेडिसिन है। ये लेफ्ट साइडेड मेडिसिन है, ये left part of the body में ज़्यादा अफेक्ट करेगी, जैसे left kidney, left ovary, heart में। और अगर लेफ्ट साइड में इसका पेशेंट लेटेगा तो भी हमें इसमें प्रॉब्लम ज़्यादा बढ़ती हुई दिखाई देगी। इसमें लोकेसिटी देखने को मिलेगी। लोकेसिटी मतलब क्या होता है, बहुत ज़्यादा बातूला, मतलब हर छोटी छोटी बात में स्टोरी सुनाने लगे, बेमतलब बात करता रहे, जिसका कोई सर पैर ना हो, वैसा पर्सन होगा इसका, ठीक है।
इसके जितने भी सिम्टम होंगे ना वॉर्स होंगे ड्यूरिंग एंड आफ्टर स्लीप, या तो पर्सन सो रहा हो या सो के उठा हो, तब हमें इसके कंप्लेंट्स जो है ना एग्रावेट होते हुए दिखाई देंगे, ठीक है। ऐसा होता क्यों है? क्योंकि जैसे हमने पहले ही बात की कि अगर इसका पर्सन लेफ्ट साइड में सोया है तो रेस्टलेसनेस मिलेगी, पैल्पिटेशन मिलेगा हार्ट का, क्योंकि लेफ्ट साइडेड अफेक्टेड ज़्यादा देखने को मिलेगा, इस वजह से स्लीप के बाद इसमें एग्रावेशन मिलेगा। हेडेक हो रहा है अगर और उसका पर्सन सोया है तो इसमें हेडेक के भी कंप्लेंट्स बढ़ते हुए दिखाई देंगे। मतलब क्या हो रहा है, कोई भी कंप्लेन है सोने के बाद बढ़ जाएगा। हमने पहले ही बात की थी कि क्लाइमेक्ट्रिक एज की बहुत अच्छी मेडिसिन है। वो वुमेन जो क्लाइमेक्ट्रिक एज से या तो गुजर चुकी हैं या जिनका क्लाइमेक्ट्रिक एज चल रहा है उनके लिए बहुत अच्छी मेडिसिन है, ठीक है। इसमें ना पर्सन में हमें कंजेस्टिव टाइप की हेडेक मिलेगी और जो भी कंप्लेन होंगे ना मेंस्ट्रुअल फ्लो से रिलीफ देखने को मिलेगा। मान लीजिए उसका हेडेक है, पेट में दर्द है, हीमोरेज हो रहा है, वो सारे कंप्लेन हमें मेंस्ट्रुअल फ्लो से रिलीफ देखने को मिलेंगे, ठीक है। इसकी हीमोरेजिक डायथेसिस है, हमने पहले ही बात की, हीमोरेजिक डायथेसिस है। स्मॉल वाउंड भी जो है ना बहुत जल्दी ब्लीड करेगा, हल्की सी भी चोट लगी तो बहुत जल्दी ब्लीडिंग होने लगेगी। ऐसा हमें Crotalus horridus, Kreosotum, Hamamelis, China, Secale cor and phosphorus में देखने को मिलता है। क्या कि हल्की सी भी चोट से बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो रही हो। तो हम इसे याद कैसे करेंगे? लपक कर हम चाइना से, लपक कर हम चाइना से, ठीक है। तो यहाँ पे लपक से क्या हो गया, एल फॉर हो गया आपका LACHESIS, पी से हो गया फॉस्फोरस, के से हो गया क्रियोजोटम, कर से हो गया क्रोटेलस हॉरिडस, हम से हो गया हेमामिलिस, ठीक है, चाइना से हो गया चाइना एंड से से सिकल कॉर। लपक कर हम चाइना से याद कर लिया। हीमोरेजिक डायथेसिस है इनकी और हल्की सी भी चोट बहुत ज़्यादा ब्लीड करेगी। ब्लीडिंग के साथ हमें इसमें मैलिग्नेंसी भी देखने को मिल सकती है, एस्थेनिक इन्फ्लामेशन देखने को मिल सकता है, गैंग्रीन देखने को मिल सकता है पर्सन में। और ब्लड का कैरेक्टर कैसा होगा, जो ब्लड मतलब बह रही है वो कैसा होगा, डार्क कलर का होगा, वाटरी होगा, बदबूदार होगा मतलब ऑफेंसिव होगा एंड नॉन कॉगुनेबल मतलब जल्दी से थक्का नहीं बनेगा उसका, ठीक है। अब हम और इसके सिम्टम्स देखते हैं। तो ये एपिलेप्सी के लिए भी बहुत अच्छी मेडिसिन है। तो एपिलेप्सी पर्सन में हो क्यों रहा है, ये हो रहा अगर लॉस ऑफ वाइटल फ्लूइड हो गया हो, जैसे लॉस ऑफ वाइटल फ्लूइड कैसे हुआ, अगर पर्सन को डायरिया हो रहा हो उसकी वजह से वाइटल फ्लूइड का लॉस हो गया हो, या तो हीमोरेज की वजह से जैसे चोट लगी और बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो गई हो उसकी वजह से अगर वाइटल फ्लूइड का लॉस हुआ हो, सेक्सुअल एक्सेस की वजह से। और हमें एपिलेप्सी इस पर्सन में ना ड्यूरिंग स्लीप के समय ही देखने को मिलेगी, मतलब अगर पर्सन सो रहा है तभी इसको एपिलेप्सी की कंडीशन देखने को मिलेगी। ऐसा हमें क्यूप्रम मेट में एंड बूफोराना में भी देखने को मिलता है।
C B L C B L, ठीक है। और अगर वेकिंग आवर्स में देखने को मिले, मतलब पर्सन सो के उठने वाला है उस समय अगर एपिलेप्सी देखने को मिल रही है तो वो कौन सी मेडिसिन है? अगेरिकस मस्क्यूरियस, ठीक है, याद रखिएगा। अब हम एस से बात करते हैं तो इसका पर्सन जो होता है ना सेंसिटिव होता है टच को लेके पूरी बॉडी में, और स्पेशली हमें एब्डोमेन में एंड थ्रोट में बहुत ज़्यादा सेंसिटिवनेस देखने को मिलेगी। इनफैक्ट इतना ज़्यादा सेंसिटिव होगा कि इसका पर्सन जो है ना टाइट कपड़ा भी वेयर नहीं कर पाएगा। इसको वेस्ट के अराउंड ना ढीले कपड़े चाहिए क्योंकि इसको बहुत ज़्यादा नर्वसनेस देखने को मिलेगी हमें, ठीक है। और इसको ऐसा सेंसेशन आएगा कि इसके इनर पार्ट में ना बॉल है इनर ऑर्गन में जो कि मूव कर रहा है, स्पेशली कहाँ पे, यूरिनरी ब्लैडर में। ये मेडिसिन हम बॉयल्स, कार्बंकल, अल्सर के लिए भी इंडिकेट करते हैं और बहुत ज़्यादा पेन के साथ देखने को मिलेगा। स्किन जो होगी ना dark blue and pale colour की होगी, ये देखिए कार्बंकल ऐसा होता है, ठीक है। इसकी स्किन भी डार्क ब्लू पेल देखने को मिलेगी हमें। बॉयल्स के लिए भी इंडिकेट करते हैं, बहुत ज़्यादा पेन देखने को मिले, बहुत ज़्यादा सेंसिटिव टू टच हो, हॉट हीमोरेज देखने को मिले, ब्लडी स्वेट हो और ऊजिंग जो है ना कंटिन्यूसली देखने को मिले, ठीक है। ऊजिंग हो रही हो पर्सन में तब हम इस मेडिसिन के बारे में सोच सकते हैं। स्किन का अपीयरेंस जो है ना ब्लूइश पर्पल अपीयरेंस देखने को मिलेगा और स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हो जाएगी और discharge ichorous and offensive discharge देखने को मिलता है हमें, ठीक है। इसका पर्सन जो होगा ना सस्पिशियस एंड जेलस टाइप का होगा, मतलब बहुत ज़्यादा जेलस होता है किसी पर्सन से और हर चीज़ में शक करता है। सस्पिशियस मीन्स कोई भी अगर उसे आप पानी भी दे रहे हैं तो उसे लगेगा कहीं जहर तो नहीं है, वो किसी पे भी कॉन्फिडेंट रहता ही नहीं है, किसी पे ट्रस्ट करता ही नहीं है और हर एक चीज़ में जेलसी दिखेगी हमें, ठीक है। Sense of constricted feeling and tight feeling, उसको लगेगा कि हर जगह कॉन्स्ट्रिक्टेड एंड टाइट फीलिंग उसे फील होगी। स्टमक में एंड थ्रोट में सबसे ज़्यादा फीलिंग होगी, हेड में भी कॉन्स्ट्रिक्टेड फीलिंग आएगी उसको, ऐसा लगेगा कि हेड उसका बर्स्ट हो जाएगा, ठीक है। मतलब हर जगह उसे कॉन्स्ट्रिक्शन एंड टाइट फीलिंग हमें देखने को मिलेगी। अब हम इसके मेंटल सिम्टम्स की बात करते हैं। इसके माइंड में हमें क्या देखने को मिलेगा? ग्रेट लोकेसिटी। हमने पहले ही बात की थी एल फॉर लोकेसिटी, तो बहुत ज़्यादा बातूला होगा, ऑल टाइम बात करना चाहेगा बिना किसी कारण के या बिना किसी कंसिस्टेंसी के। इस बात में कोई भी ना हेड होगा ना टेल होगा, मतलब कुछ भी बात कर रहा है, ठीक है। मान लीजिए किसी टॉपिक पे बात कर रहा है, उस टॉपिक को छोड़ के दूसरे टॉपिक पे जंप कर जाएगा, वन आइडिया टू अनदर। मान लीजिए हम बात कर रहे हैं पानी कब चलेगा और उसके बाद वो बोलेगा चल खाना खाते हैं, ठीक है, मतलब जंप कर जाएगा वन आइडिया टू अनदर। और हर एक वर्ड से वो स्टोरी सुना देगा, जैसे आप उससे बोले और कैसा है, अरे तेरे को पता है, इस टाइप से वो हर एक चीज़ से वो स्टोरी सुनाने लगेगा इसका पेशेंट। और उसको ऐसा लगेगा ना कि वो किसी कंट्रोल में, मतलब कोई सुपर ह्यूमन बीइंग पावर है जो उसको कंट्रोल कर रही है, ठीक है। इसके पास इतनी एबिलिटी है कि वो किसी को भी गाली दे सकता है या आशीर्वाद दे सकता है, ब्लेस करने की एंड कर्स करने की इसमें बहुत ज़्यादा पावर है। और इसको ऐसा लगेगा कि इसकी बात को हर लोग माने, ठीक है।
और इसके अंदर ऐसी है कि ये किसी भी का मर्डर कर सकता है, कुछ भी चीज़ चुरा सकता है, क्योंकि इसके पास सुपर पावर है। इसमें हमें रिलीजियस मेनिया देखने को मिलेगा और इंसैनिटी देखने को मिलेगी। मेनिया को लेके बहुत ज़्यादा पागल रहेगा, बहुत ज़्यादा रिलीजियस, हे भगवान हे भगवान करता दिखाई देगा हमें, बहुत ज़्यादा जेलस होगा एंड सस्पिशियस होगा, ठीक है। हर एक चीज़ को सस, लेके सस्पेक्ट करेगा, उसे ऐसा लगेगा कि कोई उसे जहर तो नहीं दे देगा, उसे किसी पे भी ट्रस्ट नहीं होगा, इनफैक्ट अपने दोस्तों पे भी वो ट्रस्ट नहीं करेगा, ठीक है। उसको ड्रीम्स आएंगे स्नेक के, सांप का सपना देखेगा, या तो खुद मर गया ऐसा सपना आएगा, या तो शव यात्रा देखेगा, मतलब अंतिम संस्कार हो रहा है किसी का, ऐसा सपना देखने को मिलेगा। इसका पर्सन जो है ना, या तो बहुत ज़्यादा खुश दिखेगा हमें, या तो बहुत ज़्यादा उदास देखने को मिलेगा। कभी-कभी तो बहुत ज़्यादा खुश हो जाएगा और कभी-कभी बहुत ज़्यादा उदास देखने को मिलेगा, ठीक है। स्पेशली डिप्रेशन हमें मॉर्निंग के समय में देखने को मिलेगा, जब वो सो के उठेगा। हमने पहले ही बात की, सारे कंप्लेंट्स इसके एग्रावेट हो जाते हैं सोते समय या सो के उठने के बाद, ठीक है। इसकी मेमोरी भी बहुत ज़्यादा वीक होगी, यहाँ तक कि वो कुछ भी सोच भी नहीं पाएगा, और वो ना सीरियस मैटर में भी हंसने लग जाएगा कई बार, और वो क्राइम करने के बारे में सोचेगा, मरने के बारे में सोचेगा। और इसके मेंटल सिम्टम्स जो है ना बहुत ज़्यादा एग्रावेट देखने को मिलेंगे हमें स्लीप के बाद, ठीक है। और इतने ज़्यादा मेंटली एंड फिजिकली जो पर्सन चेंज हुआ है इसका, ये ऐसा हुआ क्यों है? अगर इस पर्सन में लॉन्ग लास्टिंग ग्रीफ चल रहा हो, मतलब ग्रीफ वर्ड हम तब यूज करते हैं जब कोई पर्सन मर गया हो या उसे छोड़ के हमेशा के लिए चला गया हो, तब अगर कोई पर्सन सफ़र कर रहा हो और उसे स्नेक के ख्याल आने लगे हों, अपनी मरी हुई डेड बॉडी देखे सपने में या शव यात्रा जा रही हो ऐसा सोचे, तो उसका कॉज ग्रीफ हो सकता है। सोरो की वजह से, कोई फ्राइट हो, किसी से जेलस की वजह से, वैक्सेशन, किसी से प्यार करता हो उसमें डिसअपॉइंट हो गया हो, उसकी वजह से हमें इसके कंप्लेंट्स बढ़ते हुए दिखाई देंगे, ठीक है। अब हम इसके हेडेक की बात करते हैं। हेडेक हमें यूजुअली ड्रंकार्ड्स में एंड हाई ब्लड प्रेशर के पर्सन में देखने को मिलेगा। लेफ्ट साइडेड हेडेक होगा जिसकी टेंडेंसी होगी राइट साइड में सेटल आउट होने की, ठीक है। और इसमें कंस्ट्रिक्टेड हेड देखने को मिलेगा, ऐसा लगेगा कि इसका स्कल जो है ना बस्ट हो जाएगा, ठीक है। और इसको ऐसा सेंसेशन आएगा कि जितना भी ब्लड है ना सब ऊपर हेड की तरफ जा रहा है, हेड की तरफ फ्लो हो रहा है, इसकी वजह से इसे हेडेक हो रहा है। प्रेसिंग एंड बस्टिंग टाइप का पेन देखने को मिलेगा हमें पर्सन में, बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हो जाएगा टच को लेके। और इसमें मोशन से, प्रेशर से आफ्टर स्लीप हमें एग्रावेशन देखने को मिलेगा और मेंस्ट्रुअल फ्लो से एम्यूरेशन देखने को मिलेगा। हमने पहले ही बात की है कि इसकी कोई भी कंप्लेन हो, फ्लो से रिलीफ है इसे, ठीक है। ऐसा हमें जिंकम मेट में भी एंड एलियम सीपा में भी देखने को मिलता है।
तो हम इसे कैसे याद कर सकते हैं? Large, large, L for LACHESIS, A for allium and Z for zincum met, ठीक है। अब हम इसके थ्रोट की बात करते हैं तो थ्रोट जो होगा ना बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होगा। इसमें हमें पर्सन में टॉन्सिलाइटिस भी देखने को मिलेगा एंड डिप्थीरिया भी देखने को मिलेगा। कोई भी कंप्लेन जो स्टार्ट होगी लेफ्ट साइड से स्टार्ट होगी एंड राइट साइड में जाके एक्सटेंड कर जाएगी। ड्राइनेस मिलेगा, सोरनेस मिलेगी और बहुत ज़्यादा कॉन्स्ट्रिक्टेड फीलिंग देखने को मिलेगी हमें थ्रोट में। अगर अब हम थ्रोट को देखें तो कैसा देखने में होगा, dark purple appearance of membrane देखने को मिलेगा, लार्ज लंप देखने को मिलेगा। और इस पर्सन में जो है ना लिक्विड जब लेगा ना तो इसमें ज़्यादा हमें पेन देखने को मिलेगा, जबकि हमें यूजुअली क्या देखने को मिलता है कि सॉलिड लेते हैं तब हमें प्रॉब्लम होती है, लेकिन इसको लिक्विड से प्रॉब्लम देखने को मिलेगी, ठीक है। और सॉलिड में उतना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी। जब ये सॉलो करोगा तो इसको बहुत ज़्यादा पेन होगा। ऐसा हमें इग्नेशिया एंड बेलाडोना में भी देखने को मिलता है। तो हम इसे कैसे याद कर सकते हैं? बिल, कोई बिल देगा तो हमें प्रॉब्लम होगी ना, बिल पे करना है तो B for bella, I for Ignatia and L for LACHESIS. इसमें क्या हो रहा है, लिक्विड से प्रॉब्लम हो रही है। थ्रोट इसका बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होगा, ग्रेट प्रोस्टेशन देखने को मिलेगा। और इसमें एग्रावेशन कब देखने को मिलेगा? आफ्टर स्लीप, हॉट ड्रिंक की वजह से एंड टच की वजह से इस पर्सन में एग्रावेशन देखने को मिलता है। अब हम, हम इसके हार्ट सिम्टम्स की बात करते हैं तो ये हार्ट के लिए बहुत अच्छी मेडिसिन है। इसमें वायलेंट पैल्पिटेशन देखने को मिलेगा, इतना ज़्यादा पैल्पेट होगा कि इसका पर्सन जो है ना उठ के बैठ जाएगा, ठीक है। और इसमें बहुत ज़्यादा रेस्टलेसनेस देखने को मिलेगी, पूरी बॉडी में ट्रेम्बलिंग देखने को मिलेगी, सफोकेटेड फीलिंग आएगी, कॉन्स्ट्रिक्टेड फीलिंग इसको chest region and pericardial region में फील होगा और पेरिकार्डियम में बहुत ज़्यादा पेन भी देखने को मिलेगा, ठीक है। इतना ज़्यादा इसको दर्द होगा कि इसका पर्सन जो है ना लेफ्ट साइड में लेटना भी नहीं चाहेगा, ठीक है, क्योंकि इसके साथ हमें फेंटिंग एंड एंजाइटी की स्टेट देखने को मिलेगी। और इतना ज़्यादा पेन है कि लेफ्ट साइड बिल्कुल नहीं सोना चाहेगा, इसको सफोकेशन होने लगेगा अगर लेफ्ट साइड सो गया। इसमें सर्कुलेशन प्रॉपर नहीं देखने को मिल रहा है, इसकी वजह से क्या होगा, ब्लूनेस एंड पर्पल लुक देखने को मिलेगा बॉडी का, ठीक है। इससे कोलैप्स कंडीशन हो जाएगी एंड कोल्ड स्वेट देखने को मिलेगा। इसका पर्सन जो होगा ना फैन चाहेगा, उसको लगेगा कि want to be fan but slowly धीरे धीरे पंखा मिलता रहे और एक डिस्टेंस से इसको फ़ैन मिले, ठीक है। बहुत ज़्यादा पेन देखने को मिलेगा और बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होगा इसका पर्सन। अब हम इसके फीमेल जेनाइटल ऑर्गन्स की बात करते हैं तो इसका बहुत अच्छा एक्शन हमें लेफ्ट साइड में देखने को मिल रहा था, तो इसका बहुत अच्छा एक्शन हमें लेफ्ट ओवेरी में देखने को मिलेगा। हमें इन्फ्लामेशन देखने को मिलेगा ओवरी में, ग्लैंड्स में, सेलुलर टिश्यू में, वेन्स में। इसकी वजह से स्किन जो है ना पर्पल अपीयरेंस देखने को मिलेगी, ठीक है। और इस वुमेन में हॉट फ्लशेस आएंगे, हॉट पर्सपायरेशन हमने पहले ही बात की थी कि ये मीनोपॉजल एज के लिए बहुत अच्छी मेडिसिन है क्लाइमेक्ट्रिक एज में। तो जब क्लाइमेक्ट्रिक एज में वुमेन होती है ना तो उसे हॉट फ्लशेस आते हैं, बहुत सारे हार्मोनल चेंजेस देखने को मिलते हैं, हॉट पर्सपायरेशन देखने को मिलता है वुमेन में, बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ी हो जाती है, ठीक है। तो इसमें भी ये सारे सिम्टम हमें देखने को मिलेगा, एक्सट्रीम हीट मिलेगी, डेबिलिटी देखने को मिलेगी। अब हम इसके मेंसेस की बात करते हैं तो इसका मेंसेस जो होगा ना ऑन टाइम देखने को मिलेगा, मतलब रेगुलर। मान लीजिए ट्वेंटी एट डे का साइकिल है तो इस वुमेन में हमेशा रेगुलर टाइम में देखने को मिलेगा। बहुत कम क्वांटिटी होगी, मतलब या मान लीजिए एक दिन होगा या डेढ़ दिन होगा, उसमें भी क्वांटिटी बहुत कम होगी, ठीक है। शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए होगा। ब्लड का कैरेक्टर कैसा देखने को मिलेगा, डार्क होगा, वाटरी होगा एंड नॉन कोगुलेबल होगा। इसके जो भी ट्रबल्स होंगे ना, क्या होंगे, मेंस्ट्रुअल फ्लो से रिलीफ देखने को मिलेगा। ऐसा हमें और किसमें देखने को मिलता है कि जो भी कंप्लेंट्स हो, हेडेक हो, हार्ट कंप्लेंट्स हो, एपिलेप्सी हो, सारे कंप्लेंट्स जो हो रिलीफ देखने को मिल रहा हो मेंस्ट्रुअल फ्लो से। ऐसा हमें जिंकम मेट में, लैक कैनियम में, मैकफॉस में देखने को मिलता है। तो हम इसे कैसे याद कर सकते हैं, माँ जी लाला। तो माँ जी से क्या हो गया, मैकफॉस, जी से जिंकम मेट, लाला से हो गया लैक कैनियम एंड ला से LACHESIS, ठीक है। इसके कंप्लेंट्स रिलीफ हो रहे हैं। अब हम इसके फीवर की बात करते हैं तो ये फीवर के लिए भी बहुत अच्छी मेडिसिन है, specially second and third week of typhoid में। अगर कोई पर्सन है जिसको दो तीन वीक हो गए और टाइफाइड से सफ़र कर रहा है, उसके साथ हमें स्टूपर एंड मटरिंग डिलीरियम देखने को मिल रही हो, तब हम इस मेडिसिन के बारे में सोच सकते हैं। उसका फेस जो है ना सनकेन हो गया हो, लोअर जॉ जो है ना फॉल हो गया, मतलब लोअर जॉ जो है ना नीचे आ ऊपर मुंह ओपन हो मुंह, टंग ट्रेम्बल हो गई हो, ड्राई हो, ब्लैक टंग हो गई हो, प्रोट्रूड मतलब बाहर निकालने में डिफिकल्टी हो रही हो, दांत के बीच में फंस गई हो, ठीक है। पर्सपायरेशन जो है ना ब्लडी देखने को मिले, ये जैसा आप देख रहे हैं ब्लडी कोल्ड पर्सपायरेशन देखने को मिले, पर्सपायरेशन के बाद कपड़े में येलो स्टेन हो जाए, ठीक है, तब हम इस मेडिसिन के बारे में सोच सकते हैं। परफोरेशन हो गया है इंटेस्टाइन का, इसकी वजह से हमें हीमोरेज देखने को मिले बॉवेल से टाइफाइड फीवर के समय में, तब हम इस मेडिसिन के बारे में सोच सकते हैं, ठीक है। कंजक्टिवा येलो हो जाए, ग्रेट फिजिकल एग्जॉशन देखने को मिले एंड ट्रेम्बलिंग देखने को मिले, पूरी बॉडी में वीकनेस मिले, सिंकिंग फीलिंग हो पर्सन को, तब हम इस मेडिसिन के बारे में सोच सकते हैं, ठीक है। अब हम इसके जनरल मोडालिटी की बात कर लें तो इसमें एग्रावेशन हमें कब मिलेगा, after sleep. Most of the complain में अगर इसका पर्सन सो रहा है या सो के उठा है तो हमें एग्रावेशन देखने को मिलेगा, मतलब इसकी कंडीशन बदतर हो जाएगी, ठीक है। और हॉट हॉट पेशेंट है इसका तो हॉट से भी इसे हमें प्रॉब्लम देखने को मिलेगी, जनरली हॉट से इसे प्रॉब्लम होगी, ठीक है। अल्कोहल की वजह से, एसिड जैसे खट्टा फल खा लिया उसकी वजह से हमें इसमें प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। मरकरी, क्विनिन, कोई pressure, summer, heat of sun की वजह से इसका एग्रावेशन देखने को मिलेगा। इसकी सारी कंप्लेंट्स वॉर्स होगी। और इसको एमल्यूरेशन कब होगा, डिस्चार्ज से, मतलब हमने पहले ही बात की कि अगर मेंस्ट्रुअल फ्लो हो रहा है, मेंसेस का डिस्चार्ज हो रहा है, तब हमें इसमें रिलीफ देखने को मिलेगा। कोई भी कोल्ड एप्लीकेशन से इस पर्सन को अच्छा लगेगा, ठीक है। I hope ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल हो और आपको पसंद आई हो। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन बटन दबाना मत भूलिएगा। Thank you for watching.